नए साल की नई होली सीरीज़, वो भी नए इंट्रो के साथ, है ना बेस्ट कॉम्बिनेशन। तो आज की वीडियो में हम अपने लड्डू गोपाल जी के लिए होली स्पेशल रंगों का पिटारा बनाने वाले हैं। जी हाँ गाइस, इस कार्डबोर्ड के बॉक्स और डिस्पोजेबल कप्स का यूज़ करके एक इतना प्यारा कलर प्लेटर बनाएंगे। कलर प्लेटर भी नहीं बोलूँगी, ये तो सच में एक यूनिक सा रंगों का पिटारा है। तो इसी बात पे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जिसके लिए यहाँ पे मैंने कार्डबोर्ड का बॉक्स लिया है और ये जो हमने इसका टॉप वाला पार्ट कट किया था उसी को चार पीसेस में मैंने डिवाइड किया है और इनको आपस में हम इस तरीके से जॉइन करेंगे थोड़ा सा मजबूत बनाने के लिए। अब कोई भी अपने फेवरेट कलर का पेपर ले लो जिससे हम इसको कवर करेंगे। यहाँ पे पेपर का कलर काफ़ी लाइट रखना क्योंकि इसके ऊपर हमें होली के लिए डीआईवाई बनाना है तो बहुत सारी कारीगरी करनी है, वो भी अलग-अलग कलर्स के साथ। तो लाइट रहेगा तो उस पर सारे कलर्स अच्छे से विजिबल होंगे। अब यहाँ पे जैसे वीडियो में आपको शो हो रहा है वैसे ही इस बॉक्स को भी ग्लू लगा के प्रॉपरली कवर कर लो। और अब अच्छे से इसको कवर कर लिया है। अब ये जो कॉर्नर से कार्डबोर्ड दिख रहा है इसको छुपाने के लिए सेम पेपर का छोटा सा पीस लो और इसको बीच में फोल्ड करके ऐसे यहाँ पे पेस्ट कर दो। अब मैंने यूज़ की गई ये गोल्डन कलर की लेस जिससे मैं इन सारी चीज़ों को डेकोरेट करूँगी। तो ये जो हमने दो कार्डबोर्ड की पीसेस यहाँ पे रेडी किए हैं पेपर से कवर करके, पट्टियाँ टाइप की रेडी की है, इनके तीन साइड पे मैंने ये लेस लगाई है कुछ इस तरीके से, ग्लूगन का ही यूज़ किया मैंने। और अब इस बॉक्स के कॉर्नर पे भी यहाँ पे हम लगा देते हैं। सबसे पहले टॉप पे लगाएंगे, इसको कुछ इस तरीके से एडजस्ट करते हुए मैं लगा रही हूँ। और उसके बाद जैसे ही ये स्टिक हो जाएगा मैं इसको बॉटम पे भी लगाऊंगी। इसकी जो एकदम बॉटम लाइन है ना वहाँ पे भी हम सेम लेस को अप्लाई करने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पे मैं इसको लगा रही हूँ। आप यहाँ पे किसी भी टाइप की लेस का यूज़ कर सकते हैं, बट अगर थोड़ी पतली लेस होगी तो मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि इसके ऊपर हमें काफ़ी सारी डेकोरेशन करनी है अभी। तो ये जो दोनों पीसेस हमने बनाए थे ना, इसको मैं यहाँ पे इस बॉक्स के दोनों कॉर्नर्स पे लगाने वाली हूँ। अब एक पेपर, ये सेम मैंने कलर का पेपर लिया है जिसको इस तरीके से रोल करूँगी और अब यहाँ पे फेविकॉल को अप्लाई करके इसको इस तरीके से स्टिक कर लो। अब मैंने इसको एकदम नाप पे कट कर लिया है। वो दोनों जो आपने कॉर्नर पे लगाया ना उनके बीच में ये आना चाहिए। अब आपको होली के लिए जितने कलर के रिबन है ना आपके पास, सारे कलर्स के रिबन ले आओ और उनके इस तरीके के छोटे बड़े अपने अकॉर्डिंग पीसेस कट कर लो। यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि सारे पीसेस की जो लेंथ है वो सेम होनी चाहिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, बड़ा छोटा जैसा कट करना है वैसा कट करो। अब इसके बाद यहाँ पे मैं ग्लूगन अप्लाई करूँगी और इन रिबन्स को आपस में इस तरीके से स्टिक कर लो।
सेम इसी मेथड से आपको सारे के सारे रिबन के पीस जितने भी आपने कट किए हैं उनको स्टिक करना है और तब तक स्टिक करना है जब तक ये पूरी की पूरी रोल इस तरीके से कवर नहीं हो जाती। कवर होने के बाद भी मैंने ये वाली लेस अप्लाई कर दी थी और इसको यहाँ पे स्टिक कर दिया। अब है हमारे आज के वीडियो का सबसे यूनिक क्राफ्ट मटेरियल जो कि है सुपर क्ले। ये क्ले काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट होती है एंड ये इतने सारे ब्यूटीफुल कलर्स में थी कि मैंने सोचा होली के डीआईवाई में इसको इंक्लूड करूँ। आप लोग पूछते हैं कि मैं ये सारा सामान कहाँ से परचेज़ करती हूँ, तो फ़िलहाल ये जो सुपर क्ले है ये मैंने अपने लोकल मार्केट से परचेज़ की है। पूरा पैकेट मुझे सिक्सटी रुपीज़ में मिला है एंड इससे काफ़ी सारे डीआईवाईज़ मैं अभी तक बना चुकी हूँ। तो अब यहाँ पे अगर आपके पास ये क्ले नहीं है तो आप इसकी जगह पे जो ग्लिटर शीट होती है ना उसके ऊपर इस तरीके से जो कलर्स के पैच होते हैं उनका फिगर ड्रॉ कर लेना और उसको कट कर लेना और जो ग्लिटर शीट के बैक साइड पे फोम शीट वाला हिस्सा होता है ना वो यूज़ करना। तो मैं यहाँ पे ये क्ले पूरा इस तरीके से एकदम जो पेंट होता है ना उसके अकॉर्डिंग बनाकर यहाँ पे स्टिक कर रही हूँ और ये जो इसके साथ ही टूल्स आए थे उनमें मैं इनसे थोड़ी सी फिनिशिंग ऐड कर रही हूँ। और अब इसके साथ ये कितना ज़्यादा कलरफुल लग रहा है आप तो देख ही सकते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपके पास ये नहीं है ना तो आप सारे अलग-अलग कलर्स की ग्लिटर शीट से ये फिगर ड्रॉ करके कट कर सकते हैं और ग्लिटर शीट के बैक साइड वाले पार्ट को आप यहाँ पे ऐसे ही सेम अरेंजमेंट में स्टिक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वाइट पेंट भी इसमें यूज़ किया था to add some extra details. अब अंदर वाले पार्ट को भी सेम ब्लू कलर से कलर कर लेंगे क्योंकि कार्डबोर्ड दिखता हुआ तो अच्छा लगेगा नहीं। इसको पेंट करके मैंने ड्राई होने के लिए रख दिया। तब तक मैंने उठा लिए अपने डिस्पोजेबल कप्स जो कि मैं क्राफ्ट के लिए ही परचेज़ करती हूँ, मुझे सच में ऐसा लगता है। अब यहाँ पे मैं इसके ऊपर सबसे पहले lemon yellow base colour apply करूँगी। इसके दो कोट्स अप्लाई कर दिए। अब यहाँ पे मैंने गोल्डन येलो यानी कि येलो का ही डार्क कलर लिया है, जिससे मैं इसके ऊपर इस तरीके का एक पैटर्न बना रही हूँ जिसको देख के बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि पेंट बह रहा हो इस तरीके से। यहाँ पे मैंने अपने kanhaji के साथ होली खेलने के लिए सारे के सारे कलर्स इसके अंदर डाल दिए हैं और ये हो गया है हमारे kanhaji का शानदार रंगों का पिटारा तैयार। आप लोग भी ये कलरफुल एंड बहुत ही सुंदर सा क्राफ्ट अपने kanhaji के लिए ज़रूर बनाइएगा। I know इस तरीके का कुछ आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा, तो इसी बात पे इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन भी प्रेस करिए क्योंकि ये तो होली सीरीज़ का फर्स्ट वीडियो है, आगे तो और भी धमाल करने वाले हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, हरे krishna, राधे राधे।